स्वागत है आपका। आइए अब आपको सीधा लिए चलते हैं लखनऊ, जहां पर CM Yogi आजादी अमृत महोत्सव पर क्या कुछ कह रहे हैं वो आपको सुनवाते हैं।
670 हेक्टेयर क्षेत्रफल में 82 करोड़ 83 लाख रुपए की लागत की कार्य योजना भी हम लोगों ने वर्तमान में यहां पर भारत सरकार द्वारा स्वीकृति की गई है और जिसे हम वर्तमान में क्रियान्वित कर रहे हैं। नमामि गंगे योजना के अंतर्गत भी हम लोगों ने प्रदेश के इन 27 जनपदों के गंगा के तटवर्ती जो जनपद हैं उन जनपदों के 10 किलोमीटर की परिधि के अंदर भी प्राकृतिक खेती और औद्यानिक खेती, कृषि वानिकी को सम्मिलित करते हुए 2 लाख से अधिक किसानों को इसके साथ जोड़ने के एक बड़े अभियान को अपने साथ लेकर के हम इस कार्यक्रम को आगे बढ़ा रहे हैं। और बुंदेलखंड जो क्षेत्र Uttar Pradesh का है, हमारे 7 जनपद इसके अंदर आते हैं। यहां पर विशेष रूप से प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार अपने स्तर पर एक विशेष प्रयास प्रारंभ कर रही है। और इसी प्रकार से हम लोगों ने इन यानी प्राकृतिक खेती को आगे बढ़ाने की दिशा में प्रदेश सरकार ने जो अभियान प्रारंभ किए हैं, इस दिशा में मेरे नीति आयोग को और माननीय कृषि मंत्री जी को कुछ सुझाव भी थे। एक, राज्य सरकार द्वारा कृषि विश्वविद्यालय व कृषि विज्ञान केंद्रों में शोध एवं प्रशिक्षण हेतु प्रदर्शन के कार्यक्रम प्रारंभ जो हमें करने थे वो हमारे प्रारंभ हो चुके हैं। इसे और प्रभावी बनाने के लिए उचित होगा कि इस कार्य को ICAR की देखरेख में कृषि विश्वविद्यालय व कृषि विज्ञान केंद्रों के साथ साथ ICAR के संस्थानों द्वारा भी संचालित किया जाए। इस समन्वित कार्यक्रम से प्रदेश के विभिन्न एग्रो क्लाइमेटिक जोन के लिए उपयुक्त फसलों व उनकी प्रजातियों का चिन्हीकरण भी हो सकेगा और जिन्हें हम कृषकों द्वारा अपनाने से योजनाओं को सफलतापूर्वक भी हम इसे क्रियान्वित कर पाएंगे। दूसरा है परंपरागत कृषि विकास योजना के अंतर्गत जैविक खेती के लिए 50,000 रुपये प्रति हेक्टेयर का प्रावधान है, जिसमें से कृषकों का प्रोत्साहन 31,000 रुपये प्रति हेक्टेयर 3 वर्षों के लिए अनुमन्य है। परंतु भारतीय प्राकृतिक खेती पद्धति के दिशा निर्देशों में जो प्राकृतिक खेती है इसके लिए मात्र 21,000 रुपये प्रति हेक्टेयर का ही प्रावधान रखा गया है, जिसमें कृषकों का प्रोत्साहन के रूप में मात्र 2,000 रुपये प्रति हेक्टेयर 3 वर्ष के लिए अनुमन्य है। मेरा अनुरोध है कि इस योजना के अंतर्गत भी कृषकों के लिए प्रोत्साहन की धनराशि को बढ़ाकर 31,000 रुपये प्रति हेक्टेयर 3 वर्षों के लिए PKY PKVY के समतुल्य किया जाना उचित प्रतीत होता है। जैविक खेती या प्राकृतिक खेती से जुड़े कृषकों के लिए सबसे बड़ी चुनौती उनके उत्पाद का मूल्य संवर्धन और विपणन है। इसलिए अनुरोध है कि योजनाओं के लिए दिशा निर्देशों में ही मार्केट प्रमोशन तथा ब्रांडिंग की व्यवस्था भी समाहित करने के लिए समुचित वित्तीय व्यवस्थापक का भी इसमें अगर समावेश किया जाए, क्योंकि बिना इसकी मार्केटिंग और उसकी ब्रांडिंग के, और मार्केटिंग और ब्रांडिंग तब होगी जब हम लोग पर्याप्त मात्रा में इसके लिए टेस्टिंग लैब्स भी उपलब्ध करा सकें। इस दिशा में हमें अवश्य विचार करने की आवश्यकता है। मुझे विश्वास है कि आज की नीति आयोग के द्वारा आयोजित एक कार्यशाला आदरणीय प्रधानमंत्री जी के विजन को सफलतापूर्वक पूरे देश के अंदर लागू करने में सफल होगी और हम कम लागत में अपने अन्नदाता किसानों की आमदनी को कई गुना बढ़ाने में सफल होंगे। मैं इस पूरी कार्यशाला के प्रति हृदय से नीति आयोग को धन्यवाद देते हुए, माननीय कृषि मंत्री जी के प्रति हृदय से आभार व्यक्त करते हुए, इस पूरे आयोजन के प्रति हृदय से अपनी शुभकामनाएं देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
फिलहाल के बुलेटिन में बस इतना ही।